क्या आपको पता है इन दवाईयों के बीच में लाइन क्यों बनी होती है एक ऐसा जानवर जो मेल होते हुए भी बच्चे पैदा कर सकता है और इस दुनिया का सबसे छोटा आदमी कौन है तो आज के इस वीडियो में हम ऐसे ही फैक्ट जानेंगे तो बस आप वीडियो को यह तक जरूर देखना तो चलिए शुरू करते हैं फैक्ट नमबर टैन एस्टोनोट्स जो स्पेस सूट पहन कर स्पेस में जाते हैं उस एक स्पेस सूट को बनाने में लगभग 85 करोड रुपे खर्च होते हैं फैक्ट नमबर नाइन सान मारिनो विश्वका एक ऐसा देसे जह नहीं दो राष्ट पती होते हैं फैक्ट नमबर एट जब हम सपना देखते हैं तो हमें सपने में कई सारे फेसेज यानी चेहरे दिखाई देते हैं पर क्या आपको पता है सपने में दिखाई देने वाले हर एक चेहरे को हमने एक बार जरूर देखा होता है फैक्ट नमबर इस सिंबल को देखो जरूर आप इसे हैस्टेग बोलते होंगे पर क्या आपको पता है इस सिंबल को टेक्निकल लेंगेज में हैस्टेग नहीं ओक्तो थ्रोप कहते हैं इंडिया के पहले ऐसे एक्टर है जिनका wax statue लंदन के तुसार मिजियम में लगया गया है यह एक टाइप की मचली है जिसका सर घोड़े के सर से मिलता जुलता है इसलिए हम इसे समुद्री घोड़ा कहते है लेकिन क्या आपको यह पता है कि यह एक ऐसा जानवर है जो मेल होते हुए भी बच्चे पैदा कर सकता है यह इंग्लेंड का वह जगह है जहां पर धर्ती का अंत होता है मतलब इसके बाद से आपको धर्ती नहीं मिलेगी फैक्ट नम्बर थ्री क्या आप जानते हैं अमेरिका के चार्ल्स आस्बोन उनको अभी तक की सबसे लंबी हिचकी हुई थी और इनकी यह हिचकी करीब 68 सालों तक चली थी जिसकी वज़े से उनका नाम गिनिज बुक आफ वर्ल्ड में भी दर्ज है फैक्ट नम्बर टू दवाईयों की बीच में लाइन इसलिए होती है ताकि हम उन दवाईयों को बीच से तोड़ कर खा सकते दोस्तों यह बात हमेशा याद रखना जिन दवाईयों पर लाइन होता है उन्हें हम आधा तोड़ कर खा सकते और जिन दवाईयों पर लाइन नहीं होता है हमें वह आधा नहीं लेना चाहिए फैक्ट नम्बर वन चंद्र बहादूर दांगी यह दुन्या के सबसे छोटे आदमी थे और उन्हें ने यह रिकॉर्ड 72 साल की उम्र में बनाया था और उनका नाम गिनिज बुक औफ वर्ल रिकॉर्ड में भी दर्ज किया गया है और उनकी हाईट 21.5 थी पर दोस्तों 3 सितंबर 2015 को उनकी मृत्ति हो गई भगवान उनकी आत्मा को शांती दे तो आज के इस वीडियो में इतना ही अगर वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करे शेर करे और अगर आप इस चैनल पे न्यूँ है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेश जरूर करे तब तक लिए अलविदा धन्यवान